स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में क्लास 12 के अवकलन का संपूर्ण सूत्र बताया जाएगा और आज से जो है अवकलन को शुरू किया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा, जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा। तो सबसे पहले जो है सूत्र को तैयार किया जाएगा और एक एक सूत्र को जो है बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी इस सूत्र को अपने कॉपी में नोट करते जरूर चलिएगा। तो सबसे पहला जो सूत्र होता है, तो यहाँ पे सूत्र नोट कर लेंगे, डी अपान डी एक्स जो होता है, डी अपान डी एक्स और यहाँ सी, मतलब d upon d x c का मतलब अवकलन क्या होता है, तो सी का जो अवकलन होता है तो यहाँ पे नोट कर लेंगे बराबर जो है जीरो होता है। तो डी अपान डी और सी का अवकलन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और सी का क्या नाम है, तो सी का नाम याद रखेंगे अचर जो है पद है। अगर यहाँ अचर पद दिया गया है और उसका अवकलन करना है और उसमें यक्स नहीं दिया गया है तो d upon d x c का अवकलन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यदि इसी प्रकार देखा जाए तो डी अपान यहाँ पे डी एक्स हो और यहाँ पर ए हो तो इसका भी अवकलन क्या होगा, इसका भी अवकलन जीरो होगा, क्योंकि उसके अंदर यक्स न होने की वजह से इसका अवकलन क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, आप सभी विद्यार्थी जरूर नोट करते चलिए। अब अगला जो सूत्र बनेगा डी अपान डी एक्स, अब यहाँ लिखेंगे डी अपान डी एक्स हो गया और यहाँ यक्स का अवकलन क्या होता है, तो याद रखेंगे d upon d x, x का अवकलन जो होता है वह एक होता है। D upon d x, x का अवकलन क्या होता है, एक होता है। तो इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, आप सभी विद्यार्थी नोट कीजिए। जब नोट किए रहेंगे तो प्रश्न हल करने में क्या होगा, बहुत ही आसान हो जाएगा। तो d upon d x, x का अवकलन क्या होता है, एक होता है। अगला सूत्र बनेगा डी अपान डी एक्स हो जाएगा और यहाँ यक्स के पावर यन घात रहेगा, तो जितना ये पावर रहता है वह पावर आगे आ जाता है, यन आगे आ जाएगा और यक्स के पावर यन माइनस वन हो जाता है। तो यक्स के पावर यन का अवकलन क्या होता है, तो लिखेंगे यहाँ पर यन यक्स के पावर यन माइनस वन हो जाता है। तो इसका मतलब यह हुआ जितना पावर रहता है वह पावर आगे आ जाता है और उस पावर में से एक पावर क्या होता है, कम हो जाता है। अगला सूत्र यहाँ पे नोट करेंगे, डी अपान डी एक्स हो जाएगा। डी अपान डी एक्स ए के पावर यक्स, यह बहुत महत्वपूर्ण सूत्र है। डी अपान डी एक्स एक ए के पावर यक्स का जो है इसका अवकलन क्या होता है, तो यहाँ पे लिखेंगे लाग होता है, यहाँ पर लाग बेस ई और यहाँ पर ए हो जाएगा और आगे नोट कर लेंगे ए के पावर यक्स, तो ए का पावर यक्स तो ए के पावर यक्स ही बोलेंगे और लाग बेस ई और यहाँ का हो जाएगा ए हो जाएगा। ये किसका अवकलन है, तो ए का पावर यक्स का जो है अवकलन है। तो इसे अवकलन को अपने कॉपी में आप सभी विद्यार्थी जरूर नोट कीजिए। अब अगला जो सूत्र होता है डी अपान डी एक्स, अब यहाँ लिखेंगे डी अपान डी एक्स और ई टू पावर एक्स, यह भी बहुत महत्वपूर्ण सूत्र है। ई टू पावर एक्स का अवकलन क्या होता है, तो कहेंगे ई टू पावर एक्स ही होता है। ई टू पावर एक्स का अवकलन ई टू पावर क्या है, यक्स होता है। अब अगला जो इसका अवकलन बनेगा ई टू पावर जो है यहाँ पे लिखेंगे डी अपान डी एक्स और e to power minus x का अवकलन क्या होता है, तो e to power minus x का अवकलन याद रखेंगे minus e to power minus x होता है। E to power minus x का अवकलन क्या होता है, minus e to power minus x इसका क्या है, अवकलन होता है। अगला लिखेंगे डी अपान डी एक्स जो है, d upon d x log x का अवकलन क्या होता है, लाग यहाँ बेस ई रहता है तो लाग का अवकलन क्या होता है, तो यहाँ पे नोट कर लेंगे लाग का अवकलन होता है एक बटा यक्स होता है। तो आप सभी विद्यार्थी पहले सूत्र को नोट कीजिए, जब सूत्र आपको याद रहेगा तो प्रश्न हल करने में क्या होगा, बहुत ही आसान हो जाएगा। अब अगला सूत्र लिखेंगे यहाँ पे डी अपान डी एक्स और यहाँ पर एक बटा यक्स का सूत्र लिख लेंगे। यहाँ पर एक बटा यक्स का क्या सूत्र होता है, माइनस, याद रखेंगे माइनस एक बटा जो है यक्स का क्या होगा, स्क्वायर हो जाता है। एक बटा यक्स का अवकलन क्या है, माइनस एक बटा क्या होता है, यक्स स्क्वायर हो जाता है। तो इस सूत्र को भी नोट कर लीजिए। अब अगला बहुत महत्वपूर्ण सूत्र आ गया है, तो यह सूत्र जो है कई बार जो है बीच बीच में आता रहेगा। तो डी अपान डी एक्स करनी में यक्स का अवकलन क्या होता है, तो करनी में यक्स का अवकलन होता है एक बटा दो करनी में यक्स होता है। करनी में यक्स का अवकलन कितना होता है, तो एक बटा दो करनी में जो है यक्स इसका जो है अवकलन होता है। तो इसे सूत्र को जो है आप सभी विद्यार्थी क्या कीजिए, अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। अब यह जो सूत्र था तो यहाँ पर अभी त्रिकोणमिति का एक भी सूत्र नहीं बताया गया। अब हम लोग समझेंगे त्रिकोणमिति का एक एक सूत्र।
तो अब हम लोग सीखेंगे त्रिकोणमिति का जो है सूत्र। जैसे यहाँ पहला सूत्र होता है d upon d x, d upon d x sine का अवकलन क्या होता है। तो d upon d x sine x का जो है अवकलन क्या है, तो साइन का अवकलन याद रखेंगे कास यक्स होता है। क्या होता है? साइन का अवकलन कास यक्स, और कास का जब अवकलन करेंगे तो माइनस साइन होता है। यहाँ लिखेंगे d upon d upon d x, अब यहाँ कास का अवकलन करेंगे तो कास यक्स का अवकलन क्या होता है? माइनस साइन यक्स होता है। देखिए साइन का अवकलन कास होता है और कास का अवकलन क्या होता है? माइनस साइन होता है। यह दो सूत्र जो है किसका अवकलन है? त्रिकोणमिति का है। दोनों सूत्र त्रिकोणमिति का जो है, आप सभी विद्यार्थी क्या कीजिए, इसे नोट जरूर करते चलिए। अब अगला जो सूत्र होता है d upon d x, d upon d x, अब यहाँ टेन का अवकलन क्या होता है, तो टेन यक्स का अवकलन याद रखेंगे क्योंकि यह सूत्र बहुत जगह प्रयोग है, सेक स्क्वायर यक्स होता है। टेन का अवकलन क्या होता है? सेक स्क्वायर यक्स होता है। अगला जो लिखेंगे, अगला किसका अवकलन करेंगे? काट का। डी अपान लिखेंगे, डी अपान डी यक्स जो है, और यहाँ लिखेंगे काट यक्स का अवकलन, और काट का अवकलन माइनस कोसेक स्क्वायर होता है। क्या होता है? माइनस कोसेक स्क्वायर यक्स होता है। ये किसका अवकलन है? तो काट का अवकलन जो होता है माइनस कोसेक स्क्वायर यक्स होता है। अब अगला लिखेंगे d upon d x, d upon d sec x, sec x का अवकलन क्या होता है? तो sec x into sec x into tan x होता है। तो सेक एक्स इंटू क्या है? टेन एक्स। किसका अवकलन है यह? यह सेक एक्स का क्या है? अवकलन है। अब अगला अवकलन होगा d upon d x cosec का। अब कोसेक एक्स का अवकलन क्या होता है? तो लिखेंगे माइनस, माइनस लिख लेंगे यहाँ पर cosec x into minus cosec x into क्या होता है? काट यक्स होता है। अब यह जो है त्रिकोणमिति का यहाँ पर छह अवकलन यहाँ पर बताया गया। यह छह अवकलन को जो है आप सभी विद्यार्थी जरूर तैयार कर लीजिए। अब हम लोग सीखेंगे गुणा का नियम। गुणा का नियम क्या होता है? तो जैसे यहाँ दो फलन है और वह फलन का नाम है F one into F two. तो यहाँ गुणा का भी सूत्र लिख लेंगे। जैसे यहाँ लिखेंगे डी अपान डी एक्स है और पहला जो है एफ वन है और दूसरा फलन जो है एफ टू है। अब इसका अवकलन कैसे करेंगे? तो इसका नियम क्या होता है, सबसे पहले जो है एफ वन मतलब पहला फलन को नोट कर लेंगे, एफ वन को उतार देंगे और यहाँ डी अपान डी एक्स करेंगे और यहाँ एफ टू का अवकलन मतलब पहला उतर जाएगा दूसरे का अवकलन प्लस यहाँ दूसरा हो जाएगा और डी अपान डी एक्स जो है पहले का अवकलन। तो यहाँ पर क्या सूत्र बना, पहला दूसरे का अवकलन दूसरा पहले का अवकलन। कितना आसान है, पहला दूसरा अवकलन दूसरा पहला अवकलन, बीच में क्या कर लेंगे प्लस। ये किनका नियम है, तो यह गुणा का नियम है। तो गुणा का नियम जो है आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, जरूर नोट कीजिए और इसे दो बार लिखिए। लिखने पर आपका सूत्र क्या होगा, याद हो जाता है। अगर यहाँ भाग का नियम देखेंगे डी अपान डी एक्स और यहाँ का लिखेंगे एफ वन बटा क्या हो जाएगा एफ टू, यह भाग का नियम है। तो यहाँ पे नियम इसको कहते हैं अंश और इसको कहते हैं हर। तो यहाँ पे लिखेंगे पहले हर, हर मतलब F two D upon D x, ये अंश का अवकलन माइनस अंश डी अपान डी एक्स हर का अवकलन बटा, और यहाँ का लिखेंगे हर का स्क्वायर, हर का क्या जाएगा स्क्वायर। यह किसका सूत्र है, मतलब यह भाग का सूत्र है। एफ टू का मतलब क्या हुआ, हर अंश का अवकलन माइनस अंश हर का अवकलन बटा क्या होता है, हर का स्क्वायर। यह किनका सूत्र है, तो भाग का यह सूत्र है, या अंश बटा हर का यह नियम है। तो इस सूत्र को भी आप सभी विद्यार्थी पहले नोट कर लीजिए। जब सूत्र याद होगा तो कल जो है अभ्यास शुरू किया जाएगा पाँच दशमलव दो, और पाँच दशमलव दो को एक एक प्रश्न जो है आपको हल करके बताया जाएगा। और आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में भी नोट करते चलिएगा, जिससे आपका एक मैथ का नोट्स भी बनता रहेगा। तो आज के इस वीडियो में केवल जो है अवकलन का संपूर्ण जो है सूत्र बताया गया। तो यह सूत्र को जो है जरूर शॉर्ट स्क्रीन कर लीजिए और अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। अभी इनवर्स वाले जो है अवकलन बाकी हैं, इनवर्स वाला जो है अवकलन अगले भाग के वीडियो में बताया जाएगा। तो आज का वीडियो इतना ही रहेगा, मिलते हैं अब अगले भाग में। तो आप सभी विद्यार्थी यदि मेरे चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।